जय हिंद दोस्तों, मैं Manik nayak आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर welcome करता हूं। और आज हम लोग NCERT series का सेट नंबर तीन यहां पे स्टार्ट करने वाले हैं और ये तीसरा पार्ट है हमारा NCERT series का। और यहाँ इसमें हम लोग बायोलॉजी के क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। तो तीस एमसीक्यू में देखिए आपसे कितना क्वेश्चन बन पाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन को। और इससे पहले बता दें कि आप, हम क्वेश्चन से आने से पहले बता दें कि जो हमारा टेली, इसका पीडीएफ जो है आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे TELEGRAM CHANNEL का लिंक दे रखा है यहाँ पे। आपका टेलीग्राम ग्रुप है आपका यहाँ पे at the rate B P S C underscore Nayak underscore notes, इन तीनों को आप, आप सर्च कीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा और यहाँ पे आपको पीडीएफ इसका मिल जाएगा। तो पहले आपको क्या करना है, आपको इस क्वेश्चन को पहले वहाँ पर लगाना है, उसके बाद जो है आंसर आपको यहाँ से मैच करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपका, the release of which one of the following into the ponds and wells help in controlling the mosquito. इन सब में से किस, किसे जो है आपके पॉन्ड्स में और वेल्स में डालने से जो है आपका मॉस्किटो पे कंट्रोल आता है। तो ये ऑप्शन है आपका क्रैब हो गया, दूसरा है डॉगफिश हो गया, तीसरा आपका कंबूशिया फिश हो गया और चौथा आपका स्नेल। यानी इनमें से चारों में से हम किसे डालेंगे कि जो कंट्रोल करेगा मॉस्किटो के पनपने से। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा आपका गंबूसिया फिश इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आंसर क्या हमारा गंबूसिया फिश हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ पे देखिए, which one of the following principal plant, यहाँ पे which was the principal plant use in green revolution. Green revolution में प्रिंसिपल प्लांट कौन सा इनमें से था? ऑप्शन है आपका जापानीज राइस, दूसरा है आपका इंडियन राइस, तीसरा है एक्जिमर राइस, या फिर आपका जो जगह मैक्सिकन वीट। तो बताना है कौन सा इनमें से which was the principal plant कौन सा यूज किए थे हम लोग, तो आपका था मैक्सिकन वीट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मैक्सिकन, मैक्सिकन वीट जो था आपका ग्रीन रिवोल्यूशन का एक प्रिंसिपल प्लांट था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड, यहाँ पे क्वेश्चन थर्ड हो जाएगा यहाँ पे, the age of most ancient mountain group is assessed by, यानी जो पुराने माउंटेन्स होते हैं, पुराने पर्वत होते हैं, उनका एज हम किस विधि के द्वारा निकालते हैं? ऑप्शन है आपका पोटेशियम ऑर्गन प्रोसेस से, कार्बन फोर्टीन डेटिंग से, तीसरा है R A radium स्पायरो, radium S I, radium है एस आई है, रेडियम सिलिकॉन प्रोसेस से, या फिर यूरेनियम लेड प्रोसेस से। तो याद रखना है जो भी माउंटेन होता है, माउंटेन का एज निकालना हो चाहे आपके पृथ्वी का एज निकालना हो, तो इन सब का जो प्रोसेस होता है आपका यूरेनियम डेटिंग से होता है। ठीक है, यूरेनियम डेटिंग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड फोर्थ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर है आपका, how do the member of the honey bee hive recognise each other, यानी ईच अदर है यहाँ पे ईच अदर, तो जो, जो मेंबर होती है हनी बी की वो एक दूसरे को किस तरीके से पहचानते हैं, रिकॉग्नाइज करते हैं। तो ये हो जाएगा ऑप्शन है आपका स्मेल के द्वारा, आई के द्वारा, डांसिंग के द्वारा, या फिर आपका टचिंग के द्वारा। तो आपका आंसर हो जाएगा आपका किसके द्वारा, तो स्मेल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हनी बी जो है एक दूसरे को पहचानते हैं उसके स्मेल के द्वारा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन है what is M R I. M R I का बताना है कौन सा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन है आपका मैग्नेटिक रिकॉर्ड ऑफ इंटेस्टाइन, दूसरा है आपका मैग्नेटिक रिकॉर्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन, तीसरा है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, या फिर चौथा है मैग्नेटिक रेजोनेंस इन इंटेस्टाइन। तो बताना है कौन सा हो जाएगा, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक, मैग्नेटिक रेसोर्स इमेजिंग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यही आपका एम आर आई का फुल फॉर्म होता है, magnetic resource resonance imaging. Which of the following is use in the genetic engineering. Genetic genetic engineering में हम किसका यूज करते हैं, तो ऑप्शन है आपका प्लास्टिड का, प्लास्मिड का, माइटोकॉन्ड्रिया का या फिर राइबोसोम का। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग में हम जो मैक्सिमम यूज करते हैं आपका प्लाज्मिड का यूज करते हैं, प्लाज्मिड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका विच एलिमेंट, किसके, किस एलिमेंट के डेफिशिएंसी से कॉज यहाँ पे क्लोरोसिस इन मेज प्लांट, यानी किस एलिमेंट के डेफिशिएंसी से जो क्लोरोसिस होता है मेज प्लांट में, क्लोरोसिस किस, किस, किसकी डेफिशिएंसी से होता है। ऑप्शन है आपका नाइट्रोजन की कमी से, जिंक की कमी से, कॉपर की कमी से या फिर मैग्नीशियम, मैंगनीज की कमी से। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा जिंक की कमी से होता है। तो किस एलिमेंट की डेफिशिएंसी से आपका क्लोरोसिस, क्लोरोसिस होता है, तो ये आपका मेज प्लांट में तो आपका जिंक की कमी से होता है। नेक्स्ट है which of the following disease can not be control by vaccination. इनमें से कौन सा ऐसा रोग है जो कि आपका वैक्सीनेशन से आपको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। ऑप्शन है आपका डायबिटीज हो गया, ऑप्शन बी है आपका पोलियो हो गया, ऑप्शन सी है आपका वूफिंग कफ हो गया, या फिर चौथा आपका स्मॉल पॉक्स हो गया। तो बताना है इनमें से कौन सा ऐसा डिजीज है जो कि आपका वैक्सीनेशन के द्वारा कंट्रोल नहीं हो सकता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा डायबिटीज, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। डायबिटीज आपका वैक्सीनेशन नहीं होता है। कभी देखा है किसी डायबिटीज को वैक्सीन, वैक्सीन कराते हुए? <laughs> तो ठीक है। नेक्स्ट है आपका यूज ऑफ पॉलिश राइस। हम अगर यूज करते हैं पॉलिश राइस का in human diet cause the following disease. अगर हम पॉलिश राइस का यूज करते हैं अपने डाइट में, अपने खाने में, तो हम एक कौन सी बीमारी, हम कौन सी बीमारी से ग्रसित हो जाएंगे। तो हमारा ऑप्शन है आपका बेरी बेरी से, दूसरा ग्वाइटर से, तीसरा आपका नाइट ब्लाइंडनेस से और चौथा आपका कलर ब्लाइंडनेस से। तो याद रखना है कि ग्वाइटर तो यहाँ से आप एलिमिनेट कर सकते हैं क्योंकि ये तो आयोडीन की डेफिशिएंसी तो होता है और नाइट ब्लाइंडनेस होता है विटामिन ए की कमी से। तो आपको बस देखना है कि ऑप्शन ए होगा या फिर ऑप्शन डी होगा। तो जहाँ तक आप, आपका ऑप्शन है तो आपका जो राइस में जो आपका पॉलिश राइस की वजह से हम क्या होता है आपका बेरी बेरी विटामिन होता है। पॉलिश राइस की कमी जो होता है अगर हम खाएंगे तो हमारे, हमारे, तो हमारे डाइट में क्या हो जाएगा आपका विटामिन बी की डेफिशिएंसी हो जाएगी और जिसकी वजह से हमें बेरी बेरी रोग होगा। नेक्स्ट है आपका यूज ऑफ पॉलिश राइस, बता ही दिया आपको कि कौन सा हो जाएगा आपका यहाँ पे बेरी बेरी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a genetic disease. इनमें से कौन सा जो है अनुवांशिक रोग नहीं है, जेनेटिक डिजीज नहीं है। ऑप्शन है आपका नाइट ब्लाइंडनेस, ऑप्शन दूसरा आपका अल्बिनिज्म, तीसरा है हेमोफीलिया या चौथा आपका कलर्ड ब्लाइंडनेस। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा हमारा कौन सा, सोचिए थोड़ा सा, तो ये हो जाएगा हमारा आंसर नाइट ब्लाइंडनेस हो जाएगा। ये आपका जेनेटिक डिजीज नहीं है, आपका, आपका क्या था डेफिशिएंसी रोग है, यानी कमी वाली रोग है। यानी which of the following और following is not a genetic, इनमें से कौन सा जेनेटिक डिजीज नहीं है, तो आपका नाइट ब्लाइंडनेस जो आपका जेनेटिक डिजीज नहीं है। बाकी अल्बिनिज्म है, हेमोफीलिया है और कलर ब्लाइंडनेस आपका जेनेटिक डिजीज है। और हेमोफीलिया जो आपका ये क्या होता है आप मेरे को बताइएगा, हेमोफीलिया में किसकी कमी हो जाती है।
शाही रोग कहते हैं हेमोफीलिया को, जिसमें रोग आपका रक्त का थक्का नहीं बनता है। नेक्स्ट है which of the following human organ is affected by the consumption of aflatoxin food adulterant, यानी इनमें से कौन सा ऐसा, ऐसा जो है ऑर्गन है जो कि अफेक्ट होता है किसके वजह से, जो हम अगर कंजप्शन करते हैं, हम लोग लेते हैं अल्फा टॉक्सिन फूड, यानी जो है अडल्टर्ड फूड, यानी अडल्ट्रेंट फूड यानी मिलावटी खाना खाने से हमें कौन सा, हमें क-, हमारे और कौन सा ऑर्गन जो है अफेक्ट होता है। तो हमारा जो ऑप्शन है आपका हार्ट अफेक्ट होता है, लंग्स अफेक्ट होता है, किडनी अफेक्ट होता है या फिर लीवर अफेक्ट होता है। तो याद रखना है कि अगर हम अडल्ट्रेंट फूड यानी मिलावटी खाना खाते हैं तो हमें का, क्या, किसका अफेक्ट होगा, तो आपका लीवर का अफेक्ट होता है, लीवर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है BCG vaccine must be inoculated to a newborn baby within, यानी बीसीजी वैक्सीन को एक बेबी के अंदर, न्यूबॉर्न बेबी के अंदर दे दिया जाता है, वैक्सीन दिया जाता है कब, तो ये होता है आपका just after the birth, just जैसे ही बच्चा जन्म लेता है उसके तुरंत बाद क्या होता है, आपको बीसीजी वैक्सीन दे दिया जाता है, सो that अगर मदर के, मदर का, मदर को अगर आपका टीबी होगा तो वो बच्चे तक ना फैले, तो इसलिए आपको तुरंत, अ, आपका ब्रेस्ट फीडिंग कराने के बाद ही क्या हो जाता है, प-, करने से पहले ही आपका बच्चे को आपको टीबी का टीका वहाँ पे दे दिया जाता है, बीसीजी वैक्सीन लगा दिया जाता है। बीसीजी का full form bacillus Calmette Guerin हो जाएगा। नेक्स्ट है रानी खेत डिजीज जो है किससे संबंधित है, तो रानी खेत डिजीज जो आपका ऑप्शन है आपका चिकन से, काऊ से, गोट से या हॉर्स से। तो याद रखना है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि रानी खेत जो डिजीज, डिजीज होता है आपका, ये आपका चिकन से संबंधित है, मुर्गियों से संबंधित है। रानी खेत डिजीज मुर्गियों से हो जाएगा। यहाँ से आप इसको याद करना है, तो देखिए यहाँ पे लास्ट में एच ई एन होता है, एच ई एन होता है, तो आप यहाँ से भी याद रख सकते हैं हेन से। नेक्स्ट है a small pox, a small pox was declared eradicated from the world, यानी पूरी दुनिया से स्मॉल पॉक्स खत्म हो गया है। तो ये जो डिक्लेयर हुआ था ये कब किया गया था, ये था कौन सा, तो ये आपका 1980 में डिक्लेयर किया गया था। तो स्मॉल पॉक्स को दुनिया से ख़त्म हो गया था, ये डिक्लेयर किया गया था आपका 1980 में किया गया था। और स्मॉल पॉक्स के जो आपका कौन था खोजा गया, टीका खोजे थे एडवर्ड जीनर जो है उन्होंने टीका खोजा था। नेक्स्ट है which of the following part in peppermint has maximum percentage of oil, यानी पेपरामेंट के किस पार्ट में सबसे ज़्यादा ऑयल होता है। तो ऑप्शन है आपका रूट में, ऑप्शन दो है आपका स्टेम में, तीसरा आपका लेफ्ट में या चौथा आपका फ्लावर में। तो याद रखना, फिर से क्वेश्चन पढ़िए, पेपरामेंट के किस पार्ट में आपका सबसे ज़्यादा परसेंटेज ऑफ ऑयल होता है, तो ये हो जाएगा आपका रूट, स्टेम, लीफ या फ्लावर। तो हमारा क्या आंसर हो जाएगा, हमारा लीफ हो जाएगा। उसके पत्ते में पेपरामेंट का जो पेपरामेंट में जब सबसे सबसे ज़्यादा जो ऑयल होता है वो आपका उसके पत्तियों में होता है। नेक्स्ट है एम्ब्रॉय, एम्ब्रॉय कहाँ पाया जाता है, तो ऑप्शन है आपका फ्लावर में, दूसरा है लीफ में, तीसरा है सीड्स में और चौथा आपका बड्स में। तो एम्ब्रॉय कहाँ पाया जाता है, तो ये पाया जाता है आपका सीड्स में पाया जाता है, यानी उसके बीज में। तो एम्ब्रॉय जो पाया जाता है आपका सीड्स में पाया जाता है, याद रखना है।
नेक्स्ट है the gas use for artificial ripening of green fruit, यानी हरे हरे फलों को पकाने के लिए कौन सा गैस हम लोग यूज करते हैं आर्टिफिशियल तरीके से अगर पकाना हो तो। तो ऑप्शन है आपका इथेन, दूसरा है कार्बन डाइऑक्साइड, तीसरा एसिटिलीन, चौथा आपका ऑक्सीटोसिन। देखिए मैक्सिमम जो मैक्सिमम केस में जो आपको जो आर्टिफिशियल राइपनिंग होता है आपका इथाइलिन की वजह से होता है, इथाइलिन की वजह से होता है, लेकिन यहाँ पे इथाइलिन ऑप्शन में नहीं है, तब जाके हम इसको एसिटिलीन मानेंगे, ठीक है। अगर ethyl E T H Y L E N ethylene हो जाएगा, अगर इथाइलिन दिया रहेगा तो हम इथाइलिन को मारेंगे, और नहीं होगा तो आपका उस केस में एसिटिलीन मारेंगे, याद रखना है। तो gas use for artificial ripening हो जाएगा आपका एसिटिलीन। नेक्स्ट है which of the following is the macronutrient in the relation to the growth of plant, यानी प्लांट के ग्रोथ में मैक्रोन्यूट्रिएंट्स इनमें से कौन है, तो इनमें से कौन है आपका मैक्रोन्यूट्रिएंट। पहला आपका हो जाएगा पोटेशियम, दूसरा आपका जिंक, तीसरा आपका बोरोन, या आपका चौथा क्लोरीन हो जाएगा। तो बताना है कौन सा आपका मैक्रोन्यूट्रिएंट है। दो तरह का न्यूट्रिएंट है, एक तो माइक्रो होता है, एक मैक्रो होता है। यहाँ पे आपको बताना है मैक्रो कौन सा है, तो मैक्रो हमारा क्या हो जाएगा, एन पी के हो जाएगा, यानी आपका पोटेशियम, फिर आपका पी से फॉस्फोरस और के से क्या हो जाएगा, के से potassium, nitrogen phosphorus, nitrogen phosphorus और पोटेशियम हो जाएगा। ये आपका क्या है मैक्रो, मैक्रो में आता है, मैक्रो में आता है एन पी के, तो यहाँ पे ये आपका के हो जाएगा पोटेशियम। बाकी क्या है जिंक, बोरोन और क्लोरीन क्या है आपका, ये तरह आपका माइक्रो हो जाएगा। नेक्स्ट है light energy, light energy changes into the chemical energy by which of the following process. इनमें से किस प्रोसेस से जो लाइट एनर्जी होता है केमिकल एनर्जी में बदलता है, तो ऑप्शन है आपका इलेक्ट्रोलाइसिस में, दूसरा आपका फोटोसिंथेसिस से, तीसरा आपका रेस्पिरेशन से, चौथा आपका स्पीविंग से। तो इसमें से किस फॉर्म से आपका लाइट एनर्जी केमिकल एनर्जी में बदल जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा हमारा कौन सा, तो आपका फोटोसिंथेसिस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फोटोसिंथेसिस से क्या होता है, हमारा लाइट एनर्जी जो है आपका किसमें बदल जाता है, केमिकल एनर्जी में बदलता है। नेक्स्ट है where does fertilization occur, fertilization कहाँ पे होता है, ऑप्शन है आपका यूट्रस में, दूसरा आपका ओवरी में, तीसरा है ओविडक्ट में, या फिर चौथा है वेजिना में। तो बताना है कौन सा कि फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है, तो ये हो जाएगा आपका आंसर ओविडक्ट में हो जाएगा। कौन सा, ऑप्शन बी सी हो जाएगा ओविडक्ट में। तो where does fertilization occur, fertilization होता है हमारा कहाँ पे, ओविडक्ट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है फेरोमोन्स। फेरोमोन्स जो था किसमें पाया जाता है, फेरोमोन्स जो था पाया जाता है किसमें, तो आपका ऑप्शन है इंसेक्ट में, दूसरा है स्नेक में, तीसरा है बर्ड्स में, या चौथा है बैट्स में। तो फेरोमोन्स जो पाया जाता है वो आपका इंसेक्ट में पाया जाता है, कीड़े मकोड़ों में पाया जाता है। तो फेरोमोन्स कहाँ पाया जाता है, तो इंसेक्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे ये वाला है। नेक्स्ट है which gland secrete the milk ejection hormone of oxytocin. इनमें से कौन सा ग्लैंड जो है सिक्रेट करता है जो, जो क्या कहता है मिल्क इजेक्शन हार्मोन, यानी वो हार्मोन जो मिल्क को इजेक्ट करता है, बाहर निकालता है, वो कौन सा ग्लैंड उसको ऑर्डर करता है, तो ऑप्शन है आपका पिट्यूटरी ग्लैंड ऑर्डर करता है, थायराइड ग्लैंड ऑर्डर करता है, या फिर पैराथायराइड करता है, या फिर एड्रिनल ग्लैंड ऑर्डर करता है। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन कौन सा, तो ये आपका पिट्यूटरी ग्लैंड जो आपका ये ऑर्डर करता है ऑक्सीटोसिन को कि आप क्या कीजिए, मिल्क का इजेक्शन कीजिए। तो यही आपका कौन सा ग्लैंड हो जाएगा, पिट्यूटरी ग्लैंड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है which of the following hormones stimulate pancreas for the production of digestive juice, यानी वह कौन सा हार्मोन्स होता है जो कि पैंक्रिया को स्टिमुलेट करता है, एक्टिव करता है, किसके लिए, डाइजेस्टिव जूस के प्रोडक्शन के लिए। तो ऑप्शन है आपका कौन सा, तो ऑप्शन दे रखा है आपका रेनिन, दूसरा ट्रिप्सिन, तीसरा आप सेक्रेटिन या चौथा आपका पेप्सिन। तो याद रखना है कि वह कौन सा हार्मोन्स होता है जो कि पैंक्रियाज को स्टिमुलेट करता है, एक्टिव करता है, किसके लिए, production of digestive juice, digestive juice निकालने के लिए। तो ये हो जाएगा हमारा कौन सा, सेक्रेटिन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सेक्रेटिन। नेक्स्ट है where, where is the governing centre of the reflex action located. जो हमारा रिफ्लेक्स एक्शन होता है उसका गवर्निंग ऑर्गन कौन सा है, गवर्निंग सेंटर कौन सा हो जाएगा। ऑप्शन है आपका सेरेबेलम, दूसरा है सेरेबेलम, तीसरा स्पाइनल कॉर्ड या चौथा आपका ब्रेन, आपका हो जाएगा आपका नर्व, नर्व सेल। तो कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, वह कौन सा गवर्निंग सेंटर है जो कि रिफ्लेक्स एक्शन को लोकेट करता है, तो ये हो जाएगा हमारा स्पाइनल कॉर्ड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा, स्पाइनल कॉर्ड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। या देखिए स्पाइनल कॉर्ड से भी आपका सारे नसें जो आपका ब्रेन का, ब्रेन का जुड़ा रहता है, यही होगा रिफ्लेक्स एक्शन में आपका स्पाइनल कॉर्ड ही एक्टिव होता है। नेक्स्ट है the pulse in the human wrist beat. देखिए जो हम हमारे जो रिस्ट में, हमारे हाथों के रिस्ट में जो पल्स होता है वो क्या होता है, फास्टर देन द हार्ट होता है, स्लोअर देन द हार्ट होता है, at the same rate as the heart, या फिर आपका independent of the, of the heart. ये मतलब क्या है कि जो हमारे हाथों के जो पल्स होते हैं, हाथ, हाथ में जो पल्स होता है वो जो होता है किस कैसा होता है, हार्ट से फास्ट होता है, हार्ट से स्लो होता है, या फिर हार्ट के बराबर होता है, या फिर हार्ट से इंडिपेंडेंट होता है। तो आपका आंसर हो जाएगा हार्ट के बराबर होता है, क्योंकि हार्ट जितना पंप करेगा उतना ही नहीं आपका ह्यूमन रिस्ट में क्या करेगा, पल्स, पल्स होगा। तो वही इसका at the same rate at the heart हो जाएगा। और नेक्स्ट है आपका the amount of which of the following component in the air does not change in the process of respiration. Respiration के दौरान वह जो है the amount of which of the following component, इनमें से किस गैस का अमाउंट जो होता है चेंज नहीं करता है जब हम रेस्पिरेशन करते हैं। तो ऑप्शन है आपका carbon dioxide, oxygen, water vapour या फिर नाइट्रोजन। ऑप्शन सोचिए कि ऐसा कौन सा, अ, अ, गैस है जिसका रेस्पिरेशन के दौरान में आपका आपका जो कंपोनेंट का जो आपका कंपोजिशन है वो चेंज नहीं करता है, तो वो हो जाएगा हमारा कौन सा, तो नाइट्रोजन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी नाइट्रोजन। नेक्स्ट है what which white colour of milk is due to the presence of. Milk का जो सफ़ेद कलर होता है, व्हाइट कलर होता है, किसके वजह से होता है? तो आपका ऑप्शन है लैक्टोज, दूसरा है एल्बुमिन, तीसरा है कैरोटीन, चौथा आपका कैसीन। तो बताइए मिल्क का व्हाइट कलर होता है आपका कैसीन प्रोटीन से होता है, कैसीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो मिल्क का जो व्हाइट कलर होता है आपका कैसीन के प्रेजेंट से होता है, कैसीन एक तरह का प्रोटीन ही है। ठीक है, अल्बुमिन कहाँ पाया जाता है? अल्बुमिन आपका हमारे ब्लड में पाया जाता है, अल्बुमिन ब्लड में पाया जाता है, लैक्टोज दूध में पाया जाता है, कैरोटीन जो है आपका ये कैरोटीन में कैरेट में पाया जाता है। नेक्स्ट है azolla. Azolla is often use as bio fertiliser because it is associated with. तो एजोला जो है आपका एक तरह का हम यूज करते हैं इसको बायो फर्टिलाइजर के रूप में, और ये किससे एसोसिएटेड, किससे जुड़ा हुआ है?
ऑप्शन है मॉसेस से, ऑप्शन है फंगस से, ऑप्शन है आपका रेड अलगे से, या फिर आपका ब्लू ग्रीन अलगे से। बताना है अजोला जो है इनमें से किससे जुड़ा हुआ है। एक तरह का ये क्या है, बायो फर्टिलाइजर है जो कि जुड़ा हुआ है आपका ब्लू ग्रीन अलगे से। किससे जुड़ा हुआ है? ब्लू ग्रीन अलगे से ये जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट है आपका the inter interaction between the algae and fungi to the form lichen is called. देखिए अलगे और फंगाई का जो अट्रैक्शन होता है, इंटरेक्शन होता है आपस में, वो कौन सा फॉर्म होता है? तो आपका ऑप्शन है आपका पैरासिटिज्म, दूसरा है कमेंसलिज्म, तीसरा है म्यूचुअलिज्म, या फिर आपका कन्वर्जन। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? अलगे और फंगाई जो आपका लाइकेन बनाता है, और ये जो रिलेशन होता है आपका सिम्बायोटिक होता है, या फिर कह सकते हैं आपका म्यूचुअलिज्म कहेंगे। म्यूचुअलिज्म या फिर सिम्बायोटिक दोनों ही कह सकते हैं आपको। इसमें क्या होता है, दोनों को ही आपस में फ़ायदा होता है, लेकिन अगर एक को फ़ायदा होता है एक को नुकसान होता है तो आपका पारासिट पारासिटिज्म हो जाएगा। कमेंसलिज्म क्या होता है, एक को आपको फ़ायदा होता है दूसरे को आपको कुछ नहीं होता है, तो ये होता है कमेंसलिज्म। म्यूचुअलिज्म में दोनों का फ़ायदा, और एक होता है एमेंसलिज्म। एमेंसलिज्म में क्या होता है, एक को नुकसान होता है दूसरे को कुछ नहीं होता है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना होगा चारों ऑप्शन के बारे में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपका यहाँ पे desert plant generally, desert plant जो होते हैं जनरली कैसे होते हैं? तो ऑप्शन है आपका सकुलेंट होते हैं, हर हर हर्बेसियस होते हैं, विविपेरस होते हैं, या फिर आपका हेट्रोफिलस होते हैं। बताना है जो डेजर्ट प्लांट होते हैं, यानी डेजर्ट प्लांट में समझते हैं ना, जो डेजर्ट यानी मरुस्थल में उगते हैं प्लांट, वे जनरली होते हैं आपके कैसे होंगे, सकुलेंट, हर्बेसियस, विविपेरस या फिर हेट्रोफिलस। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सकलेंट होता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा सकलेंट, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो डेजर्ट प्लांट कैसे होते हैं, सकलेंट होते हैं। तो ये हमारा NCERT science का part -3 का जो है हमारा part -3 का यहाँ पे 30 एमसीक्यू हम बायोलॉजी के देख चुके हैं। बताइएगा कैसा लगा आपको सेट और कितने क्वेश्चन आपको बने हैं, आप मेरे को कमेंट कीजिएगा। हमारे टेलीग्राम जो लिंक दे रखा है ऊपर में यहाँ पे, इसमें आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ से इस पीडीएफ को डाउनलोड करके और यहाँ पे आपको क्या करना है, पीडीएफ डाउनलोड करके आप इसको सॉल्व कीजिए और तब जाके आप इसको मैच कीजिए, तब जाके आप बताइए कितने मार्क्स बन रहे हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।